इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि एक contour की placement बदलने से आपके face पे कितना change आ सकता है सबसे पहले अगर आप contour और bronzer में confused हो तो contour थोड़ा greyish brown होता है और bronzer थोड़ा reddish brown हम contour यूज करते हैं अपने face पे shadows बना के अपना bone structure शाप करने के लिए और bronzer यूज करते हैं एक sun kissed effect के लिए तो अब इस contour को हम इस side पे side से लगाएंगे ऐसे अपनी fingers से blend करूँगा जैसे कि आप देख सकते हो एक shadow form हो रही है जिसकी वज़े से मेरी cheekbone थोड़ी lifted लग रही है इस side पे contour को इधर लगाऊंगा इधर और यहां से नीचे L shape में कुछ ऐसे और अब मैं इसको blend करूँगा मुझे already difference दिखाई दे रहा है यह वाली side definitely slimmer और ज्यादा chisel लगाई है अब हम थोड़ा सा bronze करेंगे bronzer की placement मैंने बिल्कुल same रखी है मैं contour center से लेके downwards किया bronzer side से लेके ऐसे curve में लगा रहा हूँ honestly दोनों sides अच्छी है लेकिन इसमें मेरा cheek थोड़ा heavy लगता है और इसमें मेरा face थोड़ा स्कल्प्टेट लगता है आपको कौनसी side ज्यादा पसंदे मुझे बताओ